Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddugopal जी के लिए ये turban बनाएंगे। ये देखिए, हमने बहुत ही ब्यूटीफुल सी पगड़ी बनाई है और हमने इसे सलाइयों की हेल्प से बनाया है। ये देखिए, ये फ्रंट से ऐसी है और बैक से ऐसी है। इसे बनाना बहुत ही ईजी है गाइस, अगर आप बिगनर हैं तो भी ये पगड़ी बहुत ही ईजिली बना लेंगे। ये पगड़ी आप छः नंबर, सात नंबर और आठ नंबर तक के कान्हा जी को पहना सकते हैं। वैसे मैंने वीडियो के अंदर सभी साइज के लिए मेज़रमेंट बताई हुई है, तो आप उसे देख के बना सकते हैं। और देखिए, ये नीचे से काफ़ी ज़्यादा फैलती है, तो आप गोपाल जी को इसे ईज़िली वियर करवा सकते हैं। और गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और गाइस, अगर आप मेरे चैनल की कोई भी पोशाक पगड़ी परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप वहाँ पे कांटेक्ट करके ड्रेस परचेज़ कर सकते हैं। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी turban. ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे वाइट और रेड दो कलर के ऊन लिए हैं। तो अभी हम रेड को हटाते हैं, हमें वाइट से पहले काम करना है। और इसके साथ हमने ये दस नंबर की सिलाई ली हुई है। तो चलिए हम फंदे डाल लेते हैं। वाइट कलर से हमें फंदे डालने हैं, तो यहाँ से वाइट वाले ऊन को ऐसे खोल लेंगे और देखिए हमें कैसे फंदे डालने हैं। इसे हम यहाँ से पीछे से लगाएंगे और ये देखिए अपने राइट हैंड से ऐसे करके फंसाना है और लेफ्ट हैंड से ये यही हमारा फंदा बनेगा। और ये देखिए इसके नीचे से हमें ऐसे नॉट लगा लेनी है। फिर हमें इसे यहाँ से ऐसे करके फंसाना है। ये किया और ये नीचे से हमने नॉट बना ली। हमने यहाँ पे दो फंदे बनाए। ऐसे ही करके हम अपने सभी फंदे यहाँ पे बना लेंगे। तो चलिए मैं बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। अब देखिए गाइस, हमने यहाँ पे फंदे डाल लिए। हमने यहाँ टोटल चालीस फंदे डाले हैं। ये हम सात नंबर के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं। अब मैं आपको सभी साइज के लिए बताऊंगी कि आप कैसे फंदे डालें। तो आप कान्हा जी की कोई भी पुरानी कैप ले लें। अगर आपके पास उनकी कोई भी पुरानी कैप नहीं है तो आप कान्हा जी के सर को पूरे राउंड में ऐसे करके मेज़र कर सकते हैं। मैं आपको इसे मेज़र करके दिखाती हूँ जिससे आपको पता चले। ये देखिए, ये निचला हिस्सा है, ये हमारी कैप है, ये इसका नीचे का हिस्सा है। तो हम यहाँ पे इसे मेज़र करेंगे इंच टेप की हेल्प से। ये देखिए, अगर हम इसे यहाँ से और यहाँ तक नापते हैं तो ये हमारा दो दशमलव सात पाँच इंच आ रहा है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, दो दशमलव सात पाँच इंच को डबल कर लेंगे, क्योंकि हमारी कैप ये देखिए ऐसे डबल है, तो ये हमारे साढ़े पाँच इंच आ रहा है। हमने यहाँ पे ये देखिए साढ़े पाँच इंच फंदे को डाला हुआ है सिलाई में। और हमें देखिए अपने फंदे को ऐसे करके नहीं नापना है, फंदे को हम अच्छे से फैला लें आप, ये देखिए ऐसे करके। और उसके बाद हम इसे ऐसे रखेंगे और फिर हम यहाँ से ऐसे करके मेज़र करेंगे। ये हमारा देखिए साढ़े पाँच इंच है। तो ऐसे करके आप मेज़र करके किसी भी साइज़ के लिए बना सकते हैं। और देखिए अगर आपके पास ये नहीं है तो यहाँ से ऐसे गोपाल जी के सर पे ऐसे राउंड करके नाप लें, जो भी आती है साइज उसके हिसाब से बना लें। तो अब तो ये हो गई हमारी परफेक्ट साइज़, बट यहाँ कैप के लिए हमें यहाँ पे थोड़ी सी सिलाई के लिए जगह चाहिए। तो सिलाई के लिए हम यहाँ पे चार पाँच फंदे एक्स्ट्रा कर लेंगे। दोनों साइड से हमें सिलाई के लिए कम से कम दो दो फंदे चाहिए। तो हमने यहाँ पे चालीस फंदा डाला है, हम पैंतालीस कर लेंगे इसे, पाँच फंदा हम एक्स्ट्रा कर लेंगे। ये देखिए ये हमने एक दो तीन चार और पाँच। और गाइस हमें एक चीज़ का और ध्यान देना है कि हमें बहुत खींच खींच के एकदम टाइट फंदा नहीं डालना है, हम अपने हल्के हाथों से फंदे को डालेंगे। तो अब हम बुनाई स्टार्ट करेंगे। बुनाई के लिए हमें क्या करना है, बहुत ईजी है। सबसे पहले तो हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए यहाँ से ऐसे सिलाई को लगाना है और इधर से हम ऐसे फंदे को निकालेंगे। ये हमारी उल्टी बुनाई है। ये देखिए ऐसे करके बिनना है हमें। तो चलिए मैं एक सिलाई बुन लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि अगली सिलाई में हमें कैसे बनाना है। ये देखिए गाइस हमने यहाँ पे एक सिलाई इसे बुन लिया उल्टा उल्टा। अब हम इधर से इसे इधर पलटेंगे और फिर से हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है। ये देखिए यहाँ से ऐसे फंसा के सिलाई को हम फिर से उल्टा उल्टा ही बुनेंगे। हमने अभी एक सिलाई बुनी है, ये हमारी दूसरी सिलाई है। ऐसे उल्टा उल्टा हमें यहाँ पे चार सिलाई बुनना है। तो ये हमारी दूसरी सिलाई जा रही है। इसके बाद दो सिलाई हम और उल्टा उल्टा बुन लेंगे। तो चलिए मैं दो सिलाई और उल्टा उल्टा बुन लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए गाइस हमने यहाँ पे चार सिलाइयाँ बुन ली है उल्टी उल्टी। जब आप चार सिलाइयाँ बुनेंगे तो यहाँ पे देखिए एक और दो, दो ऐसे लाइन्स आ जाएंगी उल्टी उल्टी आपकी। तो इसका मतलब हमारा चार सिलाई यहाँ पे हो गया है। अब देखिए नेक्स्ट हमें यहाँ पे सीधा बुनना है। तो इस बार हम ऐसे बुनेंगे, यहाँ पे ऐसे करके लगाना है और ये फंसाया, निकाला, फिर इस फंदे को गिरा दिया। फिर हमें ऐसे ही करना है, फंसाया, निकाला, गिरा दिया। ये देखिए।
ये हम पूरी एक सिलाई बुनेंगे। चलिए बुन लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे चार सिलाई उल्टा बुनने के बाद एक सिलाई हमने सीधी बुन ली। ये हमने जो तीन चार फंदे बुना था इसे हमने पूरा सिलाई में पूरा कर लिया है। अब हम इस साइड आएंगे और इस साइड हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है। ये देखिए ऐसे करके चार सिलाई हमारी उल्टी थी, फिर एक सिलाई सीधी, फिर ये हमारी छठी सिलाई जो है वो हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। जिन्हें बुनाई आती होगी उन्हें तो बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा, बट जो फर्स्ट टाइम बुन रहे हैं उनके लिए मैं एकदम अच्छे से काउंट करके आपको बता रही हूँ, जिससे आपको बुनने में दिक्कत ना हो। ये देखिए ऐसे करके हमें उल्टा उल्टा बुनना है। ये देखिए ऐसे करके हम ये पूरी सिलाई बुन लेंगे। तो चलिए बुन लेते हैं, फिर आपको दिखाती हूँ कि क्या करना है। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे पीछे से उल्टा उल्टा बुन लिया। अब हम सीधी साइड आ गए हैं। तो अब इस साइड फिर हमें क्या करना है, चार सिलाइयों को ऐसे उल्टा उल्टा बुनना है। तो इसके बाद हम चार सिलाई उल्टा उल्टा बुन लेंगे और चार सिलाई उल्टा बुनने के बाद जैसे हमने उल्टे के ऊपर इसे रिपीट किया है सेम वैसे ही रिपीट करते जाएंगे। हम ऐसा तब तक करेंगे जब तक कि हमें हमारी लंबाई ना मिल जाए। आपको जितनी भी लंबाई चाहिए उतनी ना मिल जाए तब तक आपको ऐसा करना होगा। अगर आप ये कैप जीरो साइज़ के लिए बना रहे हैं तो जब आप यहाँ से चार बार उल्टा उल्टा बुनेंगे तभी ये कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए हम इसे बना लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे इसे इतना बुन लिया है। हमने जो छः सिलाइयाँ स्टार्टिंग में बुनी थी, चार हमने उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बुनी थी और दो सिलाइयाँ में हमने एक सीधा और एक उल्टा बुना था। ये वाली बीच में जो आई है, हमने जो छः सिलाइयाँ बुनी थी वही छः छः सिलाई हमने दो बार रिपीट की हुई है। ये देखिए यहाँ पे एक बार और ये एक बार, टोटल हमने तीन बार रिपीट किया। अब मैं एक बार आपको मेज़र करके दिखा दूँ ये कि ये देखिए एक दशमलव सात पाँच इंच लंबा है ये, और अगर हम अपनी कैप से मेज़र करेंगे तो ये देखिए ये थोड़ा सा छोटा है। अब हमें इसे घटाना है, हमारी लंबाई कंप्लीट हो गई है। तो हमने देखिए लगभग हाफ इंच छोड़ा हुआ है। जब हम इसे घटाएंगे तो ये हमारा कवर हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसे घटा लेते हैं। बहुत ईजी है गाइस घटाना। घटाने के लिए हमें देखिए क्या करना होगा, हमें इकट्ठा नहीं घटाना है क्योंकि हमें सर्कल में चाहिए। तो ये देखिए हम यहाँ से उल्टा उल्टा ही बुनेंगे। अब ये हमारा पूरा उल्टा उल्टा ही बुनाएगा। तो हमें यहाँ पे देखिए तीन फंदे हमने उल्टे बुने, चार फंदा बुना और जो हमारा जो पांचवा फंदा है इसे हम ऐसे इकट्ठा बुन लेंगे। ये देखिए दो फंदा हमने एक में बुना, फिर हमने एक दो तीन चार फंदे बुने और पांचवें फंदे में हम दो फंदा इकट्ठा बुनेंगे। देखिए फिर हमने वही एक दो तीन चार और ये पांचवा फंदा हमारा इकट्ठा बुनाएगा। ऐसे करके हम अपना ये पूरा लाइन बुन लेंगे। चलिए बुन लेते हैं, फिर नेक्स्ट लाइन में दिखाएंगे कि कैसे बुनना है। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे एक सिलाई बुन ली है। अब नेक्स्ट सिलाई में हमें क्या करना है, ये भी हमारी लगभग सेम ही रहेगी, बस हमें थोड़े से चेंज करने हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने एक फंदा बुना, दो फंदा बुना और तीन फंदा बुना, ये हमारा तीसरा फंदा हुआ। अब इस चौथे फंदे में हम ऐसे देखिए इकट्ठा बुन लेंगे। ये हमने चौथे फंदे में दो फंदा बुन लिया। फिर हमें यहाँ पे एक, दो, तीन फंदा बुन लिया और चौथे फंदे में हमने ऐसे करके इकट्ठा बुन लिया है। तो ऐसे करके हम अपनी ये दूसरी वाली सिलाई ख़त्म करेंगे। चलिए ख़त्म करते हैं, फिर नेक्स्ट में दिखाएंगे कि क्या करना है। हमने दो सिलाई बुन ली, अब तीसरी सिलाई में भी हमारा वही रहेगा, बस हमें यहाँ पे अब तीन फंदे की जगह पे दो फंदा बुनना है। ये पहला हमने बुना, दूसरा बुना और हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है और ये तीसरे को हमने ऐसे करके दो फंदा इकट्ठा बुन लिया। अब फिर हमें दो फंदा बुनना है, ये एक और ये दो, और फिर दो को हमें इकट्ठा बुन लेना है। ऐसे करके हम अगली सिलाई बुनेंगे, बट वहाँ पे जैसे हमने एक फंदा कम किया है वैसे ही कम करेंगे। जैसे इसके नेक्स्ट वाली सिलाई में हम एक फंदा बुनेंगे और उसके बाद हम दो को साथ में बुन लेंगे, फिर एक बुनेंगे, फिर दो को साथ में बुन लेंगे। और ये वाली सिलाई जैसे हमने अभी बुना है ऐसे करके इसे पूरा करेंगे। अब देखिए गाइस हमें इस सिलाई में क्या करना है, यहाँ से हमें देखिए अब स्टार्टिंग से ही हम दो फंदा घटाएंगे। ये देखिए सभी दो दो फंदे को हमें ऐसे इकट्ठा करके बुनते चलना है। ये दो फंदा हमने बुना, फिर हमने दो फंदा बुना, ऐसे करके हम अपना ये पूरा सिलाई कंप्लीट करेंगे। दो दो फंदा हमें बुनना है। अब यहाँ पे आपको पाँच छः फंदे मिलेंगे, तो जब आपके थोड़े से फंदे रह जाएं तो सभी फंदे को हमें ऐसे इकट्ठा उतार देना है। ये हमने दो फंदे को इकट्ठा बुना और उसके बाद हम यहाँ से इसको भी डालेंगे इसमें और ये हमने इकट्ठा बुन लिया। फिर हम इसे भी ले लेंगे और यहाँ से इकट्ठा बुनेंगे, हम इसे घटा देंगे। ये देखिए ये हमने बुन दिया। ऐसे करके ये हमारे सारे फंदे यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे। ये देखिए ये हो गया है। अब यहाँ से हम नॉट लगा के कट कर देंगे। तो नॉट हमें कैसे लगानी है, यहाँ से इसे ऐसे खींचना है और उसके बाद इसमें से हम अपनी कैप निकाल लेंगे और ये धागे को पकड़ के खींच के कट कर देंगे। ये देखिए गाइस ये वाइट कलर से हमारा बेस तो कंप्लीट हो गया है। ये देखिए ये ऐसा है और ऊपर से ये हमारा राउंड में आ गया है। ये देखिए ये पूरा आपको सर्कल दिख रहा होगा। तो ये हमारा बेस कंप्लीट हो गया है, इसे हम हटा देते हैं। अब देखिए हमने यहाँ पे ये रेड कलर से फंदे डाल लिए हैं। ये हमने एकदम ही टाइट टाइट फंदे डाले हैं और यहाँ पे हमने अट्ठारह फंदे डाले हैं। अब देखिए इसे हमें कैसे बुनना है। पहली बात तो हमने बहुत ही टाइट फंदे डाले हैं, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ का ध्यान देना है कि आपको टाइट टाइट फंदे डालने हैं।
तो ये देखिए, इसे भी हम उल्टा उल्टा ही बुनेंगे ऐसे करके। यहाँ पे हमने अठारह फंदे को बुन लिया है। अभी हमने यहाँ पे एक सिलाई उल्टी उल्टी बुनी है, ऐसे ही हम यहाँ पे तीन सिलाई और उल्टी उल्टी बुनेंगे। और जैसे हमने इसे बुना है, ये देखिए, ये हमने छः छः में कंप्लीट किया है, सेम वैसे हम इसे भी बुन लेंगे। तो चलिए मैं बुन लेके इसे थोड़ा सा लंबा कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे इसे बना के कंप्लीट कर दिया है। हमने यहाँ ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच धारियाँ आपको दिख रही होंगी। और अगर आप इसमें देखेंगे तो इसमें आपको देखिए एक दो तीन, तीन धारियाँ दिख रही हैं। तो ऐसे करके हमने इसे थोड़ा सा चौड़ा बनाया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने ये देखिए धागा डाला है रेड कलर में, इसे हम थोड़ा ऊपर से करके ऐसे सिलेंगे। तो ये देखिए, ये हमने यहाँ से ऐसे किया और यहाँ पे हम टाइट करके इसे अच्छे से बांधेंगे। ये देखिए, ये हमारी ऊपर से कलगी बन गई है, बहुत ही अच्छी लगेगी गाइस। हम इसे अच्छे से सिल देंगे। हमने यहाँ देखिए धागे को नॉट लगा के कट कर दिया है। अब हमें इसे बनाना है, तो इसे बनाना बहुत इजी है। हमने ये देखिए, ये जो हमारा धागा था यहाँ से, उसे हमने सुई में डाल दिया है और इसे भी हम ऐसे करके सिलेंगे। ये हमने इकट्ठा किया और इसे हमने ये देखिए अच्छे से हमें टाइट करके सिल देना है। यहाँ तक आएंगे हम। ये देखिए यहाँ पे ही हमने इसे सिला। अब यहीं से हम अपनी सुई को वापस लेके आएंगे। ये देखिए, ये हमने एक साइड से सिल दिया। अब इसी धागे को हम यहाँ से कट नहीं करेंगे और यहाँ नीचे की साइड से, यहाँ नीचे की साइड से अपने दूसरे साइड वाले को सिलेंगे सेम तरीके से। यहाँ देखिए ऐसे हमने चारों को इकट्ठा कर लेना है। अब इसे भी हम अच्छे से खींचेंगे और खींच के हम यहाँ पे टाइट करेंगे। बहुत अच्छे से हमें खींच के स्टिच करना है।
ये देखिए ये देखिए, ये आपको दिख रहा होगा इसका शेप। यहाँ से बहुत ब्यूटीफुल सा शेप आता है गाइस। अब देखिए यहाँ पे आपको ये होल दिखेगा, तो इस होल में से हमें अपनी कलगी को अंदर डालना है। ये हमने अंदर किया और ये देखिए इसे ऐसे सेट करेंगे इसके अंदर अच्छे से। यहाँ पे देखिए ऐसे करके इसे हम सिलेंगे। इसके साथ हमें इसे अटैच कर देना है बस। ये देखिए गाइस, मैं यहाँ पे मोती लगा के ट्राई कर रही थी कि अच्छा लग रहा है कि नहीं, तो ये यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है। अब ये जो इसका एक्स्ट्रा भाग है इसे हम यहाँ पे ऐसे फ्रंट पे ले आएंगे और इसे हम यहाँ पे ऐसे स्टिच कर लेंगे। ये हमारी पगड़ी पे ऐसे आ जाएगा। ये देखिए गाइस, अब देखिए गाइस, ये जो हमने मोती लगाई थी ये हमारी आठ नंबर की मोती है और ये हमने इसमें धागे में चार नंबर की मोती लगा ली है। इसे हम ऐसे राउंड करेंगे ऐसे करके और यहाँ पे हम एक मोती से निकालेंगे। ये हमने ये देखिए यहाँ पे ऐसे सेट कर लेना है और उसके बाद हम पीछे से धागे को नॉट लगा के कट कर देंगे। यहाँ पे आपको इसे दो तीन बार टक करना होगा जिससे ये यहीं पे ऐसे सेट हो जाए। तो ये देखिए ये मेरा धागा यहीं पे ख़त्म हो गया है, तो मैं यहाँ से अभी कुछ सुई को हटा देती हूँ और यहाँ पे मैं इसे ग्लू गन की हेल्प से ऐसे चिपका दूंगी। आप यहाँ पे सुई धागे की हेल्प से दो तीन बार टक कर देंगे तो ये आपका सेट हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको चिपका लेती हूँ, फिर इसका मैं फाइनल लुक आपको दिखाऊंगी। सो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने इसे यहाँ पे चिपका लिया। ये है हमारी टर्बन का फाइनल लुक, बहुत ही सुंदर है गाइस। ये देखिए बैक से भी और ये फ्रंट से। हमने बहुत ही इजी वे में आपको बताया बनाना। सो फ्रेंड्स, आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। So thank you friends, thank you for watching.